नमस्कार, TV9 डिजिटल में आपका स्वागत है और मैं हूं कार्तिकेय शर्मा और मेरे साथ हैं विष्णु शंकर, हमारे फॉरेन पॉलिसी एक्सपर्ट। आज TV9 डिजिटल में हम बात करेंगे कि चीन भूटान में क्या कर रहा है। कुछ खुफिया तस्वीरें कैमरों में कैद की गई। इन तस्वीरों से पता लगा है कि भूटान में तीन इलाकों में 100 किलोमीटर अंदर चीन ने तीन गांव बसाए हैं, सड़कें बनी हैं, घर बने हैं, इलेक्ट्रिसिटी ग्रिड क्रिएट की जा रही है, जिसे हम बैकअप रोड कहते हैं, वो तैयार की जा रही है। और ये सारा का सारा इलाका भूटान के अंदर पड़ता है। मैं एक बार और साफ कर दूं इस बात को, भूटान की सरहद पे नहीं पड़ता, भूटान के अंदर पड़ता है। ये बिल्कुल वैसे ही है अगर पंजाब पाकिस्तान बॉर्डर हो और आप अमृतसर क्रॉस करें और अमृतसर क्रॉस करके आप जलंधर तरफ पहुंच जाएं उससे कुछ पहले, और वहां आप गांव बना लें, पाकिस्तान बना लें, तो इतना बड़ा इंट्रूजन हुआ है। तो विष्णु, पहला तो सवाल मैं आपसे ये पूछना चाहूंगा, ये doklam के बाद हुआ। doklam भी जो इलाका था वो भूटान की भूमि थी। ये भारत के लिए चिंता की कितनी बड़ी बात है?
ये चिंता की बात है, बहुत बड़ी बात है कार्तिकेय, क्योंकि देखिए doklam भी जो हुआ था उस समय ज़मीन जो थी वो भूटान के भीतर थी, लेकिन भारत ने कहा कि चूंकि हमारी और भूटान के बीच की एक संधि है, मैत्री की संधि है, जिसमें कि हम उनके फॉरेन अफेयर्स का, बाहर के जितने भी देश हैं उनसे रिश्तों का ख्याल रखते हैं, और उस हिसाब से हमको ये नागवार गुजरा है, भूटान को ये नागवार गुजरा है कि आप यहाँ पर कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं। उसमें आपको पता ही है काफ़ी लंबे समय तक, कई हफ्तों तक वो गतिरोध चला। उसके बाद उस समय तो बात आई गई हो गई, लेकिन उसके बाद चीन माना नहीं, उसने अपनी जो कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ हैं, रोड वगैरह बनाने को चालू रखी। ये जो आप अभी बात कर रहे हैं ये बिल्कुल भूटान के भीतर की बात है। इसमें भारत का, हालांकि हमारी संधि है, उसके बावजूद इसलिए कोई दखल नहीं है क्योंकि ये उस ट्राई जंक्शन के उतने करीब नहीं है जितना कि doklam है। लेकिन समस्या ये है कि जो बाउंड्री, सीमा भूटान कहता है कि चीन की जहां ख़त्म होती है, चीन उससे कहीं ज़्यादा आगे जा कर के कह रहा है कि हमारी जो बाउंड्री है वो वहाँ ख़त्म होती है, और जो चार गांव आपने भी बताए वो चीन के हिसाब से उस जगह बने हैं जहां उसकी सीमा ख़त्म होती है। और आपने जिस तरह से विवरण दिया कि घर बन गए हैं, टेलीकम्युनिकेशन ग्रिड बन गया है, माने कि पूरा का पूरा अच्छे से इंतजाम ये किया जा रहा है कि वहाँ पे रिहाइश पक्की हो, परमानेंट हो, अस्थायी ना हो।
वैसे तो विष्णु, चीन पूरे के पूरे जिसे कहते हैं लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पे गांव बना रहा है, जिसमें हिंदुस्तान के एक इलाके की तरफ उन्होंने गांव बना दिया और उस पर बाकायदा बयान आया था मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स का। लेकिन मैं चाहूँगा कि आप दर्शकों को ये बात बताएं कि इसको लेके भूटान इतना चुप क्यों है। आ, हिंदुस्तान और भूटान की एक संधि है, इस संधि के तहत हिंदुस्तान भूटान की बहुत मदद करता है और भूटान कई मामलों में हिंदुस्तान के साथ ही रहता है। दूसरी चीज़ मैं ये बताना चाहूँगा कि भूटान में चीन की एम्बेसी नहीं है, भूटान के इस तरह से राजनयिक रिश्ते नहीं हैं चाइना के साथ, क्योंकि उसमें भारत की सेंसिबिलिटीज़ जुड़ी हुई हैं। तो यानी भारत के इतना करीब है भूटान। तो विष्णु, मेरा सवाल ये है कि जब इतना करीब है भूटान तो आवाज़ क्यों नहीं निकाल रहा? किसी के घर में चोरी हो जाए, किसी के घर में अतिक्रमण हो जाए तो लोग हल्ला मचाते हैं, किनारे वाले लोगों को इकट्ठा करते हैं। और भूटान में तो बाकायदा हमारी सेना तैनात है, हमारी, हम उनके हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट्स चलाते हैं, तो भूटान चुप क्यों, ये बताइए दर्शकों को।
देखिए, ऐसा है कि भूटान संभवतः भारत का सबसे करीबी मित्र देश है और हमारे संबंध धार्मिक, सामाजिक हर तरीके के हैं और हमारे यहाँ से टूरिस्ट भी सबसे ज़्यादा भूटान ही जाते हैं और भूटान को उससे बड़ा लाभ होता है। हुआ यह है कि पिछले कुछ सालों में चीन ने भूटान के साथ अपने संबंध बेहतर करने की कोशिश की है। दोनों देशों ने एक संधि पर भी हस्ताक्षर किए हैं, जिसके अनुसार चीन ने यह कहा है कि भूटान और चीन अब मिलकर के अपने सीमा के विवाद खुद ही सॉल्व करने की कोशिश करेंगे, इसमें किसी तीसरे पक्ष की आ, आ, के इंट्रूजन की गुंजाइश नहीं है। इस बात को भारत ने नोटिस किया है। भारत का बयान भी इस पर आया था कि हाँ, हमने इस बात को नोटिस किया है, लेकिन उसके बाद इस पर कोई और डेवलपमेंट हुआ है इसके बारे में किसी को बताया नहीं गया है। तो भारत इसलिए चिंतित है कि अभी ज़मीन पर भूटान और चीन के बीच में क्या हो रहा है, इसके बारे में भूटान और भारत के बीच में संभवतः बातचीत हुई नहीं है।
अच्छा, मुझे एक चीज़ बताइए, अगर, अगर भूटान लैंड स्वैपिंग करता है, जिसे कहते हैं कि एक्सचेंज ऑफ लैंड करता है, अगर एक्सचेंज ऑफ लैंड भी नहीं करता, भूटान कहता है हाँ ये आप ज़मीन ले लीजिए, ये आपकी है, लेकिन उसके बाद भूटान का बॉर्डर ये है, चीन का बॉर्डर वो है, इसका क्या असर पड़ेगा हिंदुस्तान पे? अगर ये भूटान बिना हिंदुस्तान को कॉन्फिडेंस में, आ, बिना बताए हुए ज़मीन को लेके वो बंटवारे की बात कर दे और चीन के साथ बोले कि ये ज़मीन रही आपकी और अब हमारे संबंध वैसे ही जैसे आपके तजाकिस्तान से हैं, उज़्बेकिस्तान से हैं, तो इसका भारत पे क्या असर पड़ेगा?
भारत के लिए चिंता की विषय है, क्योंकि देखिए भूटान चीन के साथ लैंड स्वैपिंग का कोई अरेंजमेंट कर ले, ये भूटान के लिए संभव नहीं है। चीन ये प्रस्तावित कर सकता है और उसके बाद उसको वो इम्प्लीमेंट भी कर सकता है, क्योंकि चीन के सामने भूटान बहुत छोटा है। चीन की समस्या भूटान से नहीं है, चीन की समस्या भारत से है। और ये समस्या आज नहीं शुरू हुई है, ये तब से शुरू हुई है जब उन्नीस सौ सैंतालीस में और उन्नीस सौ अड़तालीस में भारत और चीन क्रमशः स्वतंत्र हुए थे। चीन की बहुत लंबी पॉलिसी चलती है और वो बड़ी दूर तक सोच करके अपनी नीतियाँ बनाते हैं। उन्होंने अभी जो किया है उसके साथ एक बात मैं आपको और बता दूं कि चीन की संसद, जो कि वहाँ की कम्युनिस्ट पार्टी के अंगूठे के नीचे है, उसने कानून पास किया पिछले महीने, जिसके अनुसार पीएलए, पीपल्स लिबरेशन आर्मी की अब ये संवैधानिक जिम्मेदारी है कि वो चीन की सभी सीमाओं, ज़मीन से लगने वाली सभी सीमाओं की पूरी रक्षा करे, हर संभव कदम उठाए। यही नहीं, सीमांत इलाकों में पीएलए को यह भी सुनिश्चित करना है कि उन इलाकों का इकोनॉमिक और सोशल डेवलपमेंट हो। मतलब साफ है, आप वहाँ पर कॉलोनीज बसाएंगे जो कहने के लिए सिविलियन होंगे, लेकिन वहाँ पर पीएलए की भी उपस्थिति होगी ताकि भारत की तरफ चीन की नज़र पूरी तरीके से बनी रहे। और जब भारत ये कहे कि आप यहाँ पर क्यों ये सब बना रहे हैं, वो कहेंगे ये तो सिविलियन लोग हैं, इसमें क्या परेशानी है।
यानी आप ये कह रहे हैं कि चीन की एक नई नीति है, विवादित जगहों पर वो कॉलोनियां बसाए, अपने हैंड चाइनीज को वहां लाके बसा दे, जिससे कि बाद में कोई जूरिस्डिक्शन की अगर समस्या हो या कोई बात हो तो अंतर्राष्ट्रीय मंच में जाके बोले कि हमारी यहाँ सेना नहीं, हमारे लोग रह रहे हैं।
जी। जी, लेकिन ये सच्चाई नहीं है। जहाँ जहाँ पर इस तरह के डेवलपमेंट्स हुए हैं वहाँ पर, जैसे अभी अरुणाचल में हुआ, जहाँ पर भारत का बयान भी आया था कि उन्नीस सौ उनसठ से ही चीन की सेना जब हमारा और चीन का विवाद शुरू हुआ था तब आके बैठ गई थी और तब से वहाँ से हिली नहीं है। भारत ने कहा कि आज का डेवलपमेंट नहीं है, ये पहले का है, लेकिन भारत का उस जगह पर क्लेम ख़त्म नहीं होता है और इसके बारे में बात भी करेंगे। तो बेसिकली अभी हो ये रहा है कि चीन उन सभी जगहों पर जो भारत से लगती हैं या सीमा के करीब हैं वहाँ पर इस तरह की बस्तियाँ बसा रहा है। लेकिन यही चीज़ वो भारत को अलाउ नहीं करना चाहता। भारत ने दौलत बेग ओल्डी को शुरू किया, वो परेशान हो गए। उसके बाद जो पूरी लद्दाख में वाकया हुआ पिछले साल, वो भी इसीलिए हुआ क्योंकि वो उन सभी पोस्ट के ऊपर कब्जा चाहते हैं जो भारत से लगे हुए हैं, ताकि भारतीय उस तरफ ना जा सकें। चीन चीन को अभी भी डर है कि मान लीजिए तिब्बत में कुछ ऐसा होता है जहां जनाक्रोश भड़कता है, तो कहीं ऐसा ना हो जाए कि चीन ये तिब्बत ये सोच सके कि वो चीन से अलग हो सकता है।
यानी आपके कहने का मतलब यह है कि वो इसलिए गांव बसाए जा रहे हैं जिस तरीके से दलाई लामा पासेस को क्रॉस करके भारत आ गए थे, जिस तरीके से लाखों तिब्बतन क्रॉसेस को पास करके चुपचाप भारत आ गए थे, ऐसा भविष्य में कभी ना हो पाए।
जी। जी।
लेकिन इससे एक जुड़ा सवाल और भी है, क्योंकि आपने doklam वाली बात बोली और doklam के वक्त भी पूरा भूटान चुप था जब भारत की फौज वहां चीन से आ, जिसे कहते हैं eyeball to eyeball confrontation पे थी, जिसे फौजी टर्म में बोला जाता है।
I I दो बोल खड़ी थी, बिल्कुल।
ऐसे में भूटान का चुप होना क्या आपको ये बताता है कि भूटान अपनी फॉरेन पॉलिसी हिंदुस्तान से इंडिपेंडेंट करने की कोशिश कर रहा है, कोशिश कर रहा है जिसे कहते हैं अंग्रेजी में डीकपलिंग की, कि भाई अगर मैं आपसे बात कर रहा हूं तो इसका यह मतलब नहीं कि मैं चीन से बात नहीं कर सकता।
देखिए, भूटान के लिए आगे कुआं और पीछे खाई है। वो भारत को नाराज़ करना नहीं कर नहीं सकता, करना नहीं चाहता, चीन का वो मुकाबला नहीं कर सकता। तो इस समय वो एक परसों पेश में पड़े हुए हैं कि वो क्या करें। लेकिन भारत के साथ उन्होंने अपनी सभी चिंताएं इस समय लगता है इस सीमा विवाद को लेकर के शेयर नहीं की हैं, इसलिए भारत संभवतः अभी इंतजार कर रहा है कि भूटान की तरफ से कोई पहल हो तो इस पर बात की जाए। भारत अपने आप इस पर कोई पहल इसलिए नहीं कर सकता कि अभी जो हो रहा है वो भूटान के भीतर है, उस doklam के एरिया से करीब है लेकिन भूटान के भीतर पड़ता है, तो वो बीच में चीन और भूटान के बीच का विवाद है, उसमें भारत का कोई रोल ऐसे स्पष्टतया बनता नहीं।
उत्तर पूर्व के लिए कितना महत्वपूर्ण है, क्योंकि अगर doklam प्लेटो देखें तो वो सीधे चिकन नेक के ऊपर पड़ता है, जिसे हम सिलीगुड़ी और जलपाईगुड़ी कॉरिडोर बोलते हैं।
जी
मतलब इतना सा लंबा है, मतलब 90 किलोमीटर भी नहीं होगा वो।
जी, सामरिक दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है भारत के लिए और वहां पर भारत की उपस्थिति और सीमा के दूसरी तरफ भी भारत के अनुकूल स्थिति बहुत ज़रूरी है।
यानी आपका कहना है कि अगर चीन थोड़ा भी वो दक्षिण की तरफ जाता है तो भारत की सुरक्षा पर असर पड़ सकता है।
बिल्कुल पड़ सकता है, क्योंकि एक तो वो ट्राई जंक्शन है, उसके नीचे सिलीगुड़ी कॉरिडोर पड़ता है। अगर वो ट्राई जंक्शन से आगे बढ़ेगा तो उससे भारत की सार्वभौमिकता को खतरा पैदा हो जाएगा, जो कि भारत कभी बर्दाश्त नहीं करेगा।
ऐसे में आपको लगता है कि हिंदुस्तान जिसे कहते हैं काउंटर मेजर में अपने गांव बसा सकता है, ये मुनासिब है जैसे चीन कर रहा है?
कर सकता है, लेकिन इसके साथ जब भी भारत ये करने की कोशिश करेगा, चीन इसका ज़बरदस्त प्रतिकार करेगा। चीन चाहता ही नहीं है कि भारत उस तरफ सड़कें बनाए, पुल बनाए या बस्तियां बसाए, क्योंकि यही उसकी पॉलिसी है और उसकी पॉलिसी ये है कि इसे हम बसा करके इस जगह को क्लेम कर लीजिए।
मैं इसलिए आपसे पूछ रहा हूं, वो बसा रहा है, वो सड़क बना रहा है, मल्टी स्टोरी बिल्डिंग बना रहा है, सब बॉर्डर पे बना रहा है।
भारत ये करेगा। जी बिल्कुल, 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 गार्ड पोस्ट बना रहा है, सब कुछ बना रहा है, सैनिक तैनात कर रहा है, कर सकता है, लेकिन उससे तनाव बढ़ेगा,
क्या हिंदुस्तान ऐसा कर सकता है? आपके हिसाब से अभी तक क्यों नहीं किया?
क्योंकि हम लोग ये समझ रहे थे कि बातचीत से हल हो जाएगा, लेकिन पिछले एक साल में जो हुआ है उससे भारत को ये लेसन मिला है कि चीन पर किसी तरीके से भरोसा नहीं किया जा सकता। इसलिए आप देख रहे हैं कि भारत भी अब पूर्वी लद्दाख में और अरुणाचल दोनों जगह पे फौज बारह महीने तैनात कर रहा है। तैयारी पूरी हो गई है कि वहां से अब फौज पीछे नहीं हटेगी।
आखिरी सवाल विष्णु आपसे, तो क्या ये कहना ठीक होगा जिसे हम कहते हैं एक भाषा में हमारे दोनों के दोनों बॉर्डर एलएसी और एलओसी हॉट हो गए, हॉट बॉर्डर्स हो गए पहली बार आज़ादी के बाद?
और एलओसी बिल्कुल बिल्कुल आ, कुछ समय से चल रहा है ये, पिछले चार पाँच साल से ऐसा चल रहा था, लेकिन अब साफ दिखाई दे रहा है कि भारत को इस बात के तैयार रहना चाहिए कि अगर संघर्ष होता है तो भारत पर पश्चिम से और पूर्वोत्तर और पूर्व दोनों से आप पर दबाव पड़ेगा।
इसी को क्या टू फ्रंट वॉर बोलते हैं?
जी बिल्कुल।
विष्णु, इस चर्चा के लिए, बात करने के लिए, एक पर्सपेक्टिव देने के लिए और इस चीज़ को समझाने के लिए कि ये जो गांव बन रहे हैं भारत के लिए सामरिक दृष्टि से आ, कितने नुकसानजनक है, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो ये हमारी खास पेशकश थी जिसमें हम आपको बता रहे थे कि किस तरीके से चीन ने भूटान के 100 किलोमीटर अंदर गांव बनाए हैं और ये पूरी कोशिश लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पे कर रहा है। भूटान चुप है और हिंदुस्तान को इस बात को समझता है कि उसकी चुप्पी का मतलब कहीं ना कहीं ये है कि बहुत ज़्यादा दबाव चीन भूटान पे बना रहा है, और जबकि चीन आ, का कोई भी नुमाइंदा, उसकी कोई एम्बेसी भूटान में नहीं है और भूटान हमारा सबसे करीबी दोस्त है। तो सोच सकते हैं कि चीन की जो एक्सपेंशनिस्ट पॉलिसी है, जो उसका अतिक्रमण है ज़मीन को लेके, वो किस तरीके से पूरे के पूरे लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल में उसको क्रियान्वित किया जा रहा है। तो ये थी हमारी खास पेशकश। देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए आप देखते रहें TV9 डिजिटल।